शिक्षक शिक्षक के जिज्ञासु को नमस्कार, आपका स्वागत है डॉक्टर पवन शुक्ला एजुकेशनलिस्ट के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप लोग जान ही रहे हैं, हम लोग शिक्षा शास्त्र विषय की चर्चा कर रहे हैं। जो शिक्षा शास्त्र है यह एक व्यवहारिक विषय है, इसको आप जान ही रहे हैं। इसमें व्यवहार का निर्माण कैसे किया जाता है, यही पूरी प्रक्रिया होती है। उसमें शिक्षा मनोविज्ञान जो है वह मनोविज्ञान के ज्ञान का उपयोग करते हुए बताता है कि किस प्रकार से इन सिद्धांतों, नियमों, कानूनों का उपयोग शिक्षा में किया जा सकता है। तो उसी संदर्भ में हम दर्शन की जब बात करने लगे तो दर्शन यह बतलाता है कि क्या शिक्षा का क्या स्वरूप होना चाहिए। तो अभी हम सैद्धांतिक रूप की तरफ बढ़ रहे हैं, जिसमें हम आदर्शवाद के अर्थ, परिभाषा, सिद्धांत क्या है, उद्देश्य क्या है और उन उद्देश्यों को पूरा करने के लिए पाठ्यक्रम क्या-क्या पढ़ाया जाए, कैसे पढ़ाया जाए, शिक्षण विधि, इन तमाम प्रकरणों की चर्चा इससे पहले के वीडियोज़ में कर चुके हैं। जो आज का हमारा विषय है वह आदर्शवादी विचारधारा और शिक्षा के संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, क्योंकि आज का हमारा जो प्रकरण है वह है आदर्शवाद और शिक्षा का जो है पाठ्यक्रम क्या है। इसको देखें हम, आदर्शवाद और शिक्षा का पाठ्यक्रम क्या है, आदर्शवाद और शिक्षा की शिक्षण विधि क्या है। अब हम ये देखना चाहेंगे कि जो शिक्षा की प्रक्रिया चल रही है शिक्षक और शिक्षार्थी के बीच में, वह शिक्षक और शिक्षार्थी का स्थान क्या है, क्योंकि यहाँ आदर्शवाद जो है एक सिद्धांत की बात करता है, एक, एक ऐसे विचार की बात करता है जिसमें मोक्ष ही इसका परम उद्देश्य है। तो आज के इस प्रकरण में हम आदर्शवाद के संदर्भ में बात करेंगे। शिक्षक क्या है, टीचर कौन है, गुरु की भूमिका क्या है, और जो शिक्षार्थी है, जो सीखने वाला है, अधिगम करता है, लर्नर जो है, प्यूपिल जो है, वह उसका प्रत्यय क्या है, उसके संदर्भ में बात करेंगे। और साथ ही अनुशासन की भी बात करेंगे कि अनुशासन कैसा होना चाहिए। तो ये तीन प्रकरण आज के इस वीडियो के हैं, यानी idealism and teacher, pupil and discipline.
डिसिप्लिन की बात की जाएगी। तो देखिए, आदर्शवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसमें महत्ता जो है शिक्षा की है, शिक्षक की है, शिक्षक केंद्र बिंदु है। इस विचारधारा में प्रकृतिवाद के विपरीत यहाँ जो टीचर है, जो शिक्षक है, जो अध्यापक है, वह पूरी शिक्षा प्रक्रिया का केंद्र बिंदु है। ये अगर पूरी शिक्षा प्रक्रिया आप मान रहे हैं तो शिक्षा प्रक्रिया जो है, जो उसका स्वरूप निर्धारित किया गया है, उसका मूल प्रभाव मुख्य उसका शिक्षक हो जाता है, क्योंकि शिक्षक के द्वारा ही यहाँ जो मोक्ष का मार्ग है एक विद्यार्थी के लिए वह प्रदान किया जाता है। तो देखा जाए तो यहाँ एक बात बहुत समझ में आती है कि जो हमारे भारतीय संस्कृति में, पहले हम शिक्षक की ही बात कर रहे हैं तो शिक्षक लिख देते हैं। एक बहुत ही प्रचलित आपको मिले मिला होगा श्लोक, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देव महेश्वर, गुरुर् साक्षात पर ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुदेव महेश्वर, गुरु साक्षात पर ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। यह जो श्लोक है यह आदर्शवादी शिक्षक की संकल्पना को स्पष्ट करता है कि गुरु ही ब्रह्मा है। ब्रह्मा का मतलब रचयिता। वह ज्ञान का जो हमारी जो ज्ञान की सृष्टि है, जो हमारे पास एक शिष्य, जो एक विद्यार्थी, जो एक शिक्षा पूरा करने के बाद वयस्क जो हुआ है, गुरु ब्रह्मा, उसके लिए गुरु ने सृष्टि के जो ज्ञान की सृष्टि है उसका सृजन किया। गुरु विष्णु, गुरु विष्णु यानी गुरु ने ही उस जो ज्ञान की सृष्टि थी उसका पालन किया। गुरुदेवो महेश्वर, जहाँ जरूरत पड़ी परिमार्जन परिवर्तन किया। गुरुर्देवो महेश्वर, महेश्वर के रूप में सृष्टि में जो नियंत्रण की बात होती है वह शिव जी के साथ साथ कही जाती है, महेश्वर के महेश के साथ होती है। तो वहाँ जब जरूरत पड़ी तो ज्ञान में सुधार किया, परिवर्तन किया, परिमार्जन किया। तो गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेव महेश्वर गुरु साक्षात पर ब्रह्म, पर ब्रह्म, क्योंकि यहाँ आध्यात्म में आदर्शवाद में जो जीवन का लक्ष्य है वह मोक्ष की प्राप्ति है, तो वह स्वयं पर ब्रह्म है। तो ऐसी बात गुरु के संदर्भ में है। जैसा कबीरदास जी ने कहा कि गुरु गोविंदो खड़े काके लागू पाए, गुरु बलिहारी गुरु आपनो गोविंदियो बताए। यदि गुरु और गोविंद यानी गुरु और ईश्वर साथ साथ खड़े हों और पूछा जाए कि किसके पाए, प्रश्न मन में आपका आत्मा पूछे कि किसके पांव पड़ूं, कौन है बड़ा, तो वहां आएगा दोनों खड़े हैं, लेकिन बलिहारी गुरु आपनो, गोविंदियो बताए। प्रभु, हे गुरुदेव, आपकी बलिहारी है, आपकी महानता है कि आपने ही इनको बताया। तो ऐसा है यहाँ शिक्षक की भूमिका। इसी संदर्भ में अगर हम बात करें तो ये कथन आपको द्रष्टव्य होगा गुरु के संदर्भ में, शिक्षक के संदर्भ में, कि ये जो आप देख जानते ही हैं कि एक बहुत ही प्रसिद्ध है आदर्शवादी थे फ्रोबेल महोदय। फ्रोबेल महोदय ने ही जो आपका किंडरगार्टन सिस्टम है, बालकों को, बाल का बगीचा जो था, बालों का बालकों का बगीचा जो बनाया उन्होंने, कंसेप्ट जो आज भी चल रहा है, उसमें उन्होंने शिक्षक की भूमिका को स्पष्ट करते हुए कहा कि विद्यालय बाग है, यह एक बगीचा है, यहाँ पेड़ के रूप में कौन है, ये हमारे बच्चे हैं। विद्यालय क्या है? विद्यालय एक बाग है, एक बगीचा है, जिसमें नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे बड़े बड़े छोटे छोटे ये बच्चे तय हैं। तो इस बाग में क्या है? देखिए, बाग में अगर कहीं भी आप जंगल को छोड़ देंगे तो वहाँ भी पौधे होंगे, ऐसा नहीं है कि वहाँ वृक्ष नहीं बनेगा, वहाँ भी वृक्ष बनेगा, लेकिन जो वहाँ वृक्ष बनेगा वह बेतरतीब बनेगा, अपने मन मुताबिक बनेगा। तो फ्रोबेल ने कहा कि देखिए, वृद्धि तो सब जगह होगी, लेकिन जो एक जंगल में बढ़ने वाला पौधा है वह अपने मन से, अपने स्वभाव से, अपने प्रकृति से, प्रकृति से संघर्ष करते हुए अपने भोजन के लिए, पानी के लिए, सूर्य के प्रकाश के लिए लड़ झड़ रहा है, अपने दम पर बिल्कुल बढ़ रहा है, स्वाभाविक विकास उसका हो रहा है। लेकिन एक शिक्षक अगर वहाँ, एक माली अगर हो जाए तो जो गेंदा का फूल है, वो गेंदा का फूल या गुलाब का फूल जो है वो बेहतर से बेहतर बनेगा, क्योंकि जंगलों में वो फूल स्वतः खिलेगा। जैसे प्रकृतिवादी क्या चाहते हैं? प्रकृतिवादी चाहते हैं कि जंगल है उसमें अपने आप फूल खुलने दीजिए। वहाँ शिक्षक की भूमिका जो है बिल्कुल ऐसे ही देखने की है, बचाओ भाई, वो खतरनाक होने पाए उसके जीवन को, जब खतरा हो तो बचा लेना, नहीं तो उसको चलने दो, चलने दो, कांटे चुभने दो, चुभने दो। लेकिन आदर्शवादी शिक्षक नहीं, वो कांटों के ऐसे रास्तों से दूर रखेगा, उसको प्रत्यक्ष अनुभवों से थोड़ा काफ़ी कुछ सिखाएगा, लेकिन जो अनुभव पीढ़ी दर पीढ़ी संचित है उन अनुभवों को भी प्रत्यक्ष रूप से देता रहेगा। इसीलिए फ्रोबेल ने कहा कि विद्यालय एक बाग है। विद्यालय क्या है? एक बाग है, और इसमें एक जो कुशल माली है, शिक्षक, शिक्षक को फ्रोबेल ने क्या कहा? शिक्षक जो है एक कुशल माली है। थोड़ा सा आप इसको स्टेटमेंट इतना याद रखिएगा। तो शिक्षक कुशल माली है। क्यों कुशल माली है? इसलिए कुशल माली है कि वह जो अपने विद्यालय रूपी बाग में बच्चों को इस तरह से तैयार करता है कि निश्चित रूप से वे अपने अनुसार बढ़ते हैं, अपने जो उनकी मूल बातें होती हैं उससे बढ़ती हैं, लेकिन इनकी जो क्षमता है, उनको जो खतरे होते हैं उसको और कम कर दिया जाता है। और इसी संदर्भ में जो है एक कथन रास का भी महोदय का भी है, जे एस रास भी एक अच्छे दार्शनिक थे, उन्होंने भी यही कहा कि देखिए जंगल में भी फूल खिलेंगे। अगर आप गुलाब की कल्पना कर लीजिए तो जंगल में भी जंगली गुलाब खिलेगा। जंगली इसलिए कहा जा रहा है कि वो घास फूस और झाड़ियों से लड़ता झगड़ता अपने अस्तित्व को बचाते हुए तैयार हो रहा है। लेकिन जो ये विद्यालय में बच्चे हैं उन बच्चों को मतलब प्रकृतिवादी तो जंगली गुलाब में संतुष्ट हो सकता है, लेकिन आदर्शवादी क्या करेगा, वो एक सुंदर गुलाब का पुष्प देखना चाहेगा। आदर्शवादी अपनी जो क्षमताएं हैं, व्यवस्थाएं, उनको लगाएगा और कहेगा कि मुझे सुंदर गुलाब एक चाहिए। तो उस सुंदर गुलाब की अभिलाषा में ही वह जो है उनको इस तरफ आगे बढ़ाता है। तो इस तरह से जो शिक्षक की संकल्पना है ये बड़ी दिव्य संकल्पना है, क्योंकि शिक्षक ही जो है वह विद्यार्थी को एक सामान्य व्यक्ति से उच्च स्तर तक पहुंचाता है। चलिए अब बात करते हैं ज़रा सा शिक्षार्थी की। शिक्षार्थी की बात करें तो शिक्षार्थी क्या है? शिक्षार्थी के संदर्भ में आप जानते ही हैं कि आदर्शवादी संकल्पना क्या है। आदर्शवादी संकल्पना यह है कि जो भी संसार में है, चर अचर, जो भी जीव जंतु हैं, सब सृष्टि में प्रभु के अंश हैं, ईश्वर की एक रचना है। उस ईश्वर की रचना को इस शिक्षार्थी के रूप में भी कहा गया है कि जो आदर्शवादी शिक्षा व्यवस्था है वो स्वीकार करती है कि शिक्षार्थी में, बालक में जो देवत्व है वह जन्म से ही दैवीय गुणों से युक्त है। उसमें केवल जो हमारी व्यवस्थाएं हैं उसके अनुसार इस ढंग से बढ़ा सकते हैं कि इस ढंग से उसको विकसित कर सकते हैं कि जो उसका देवत्व है, जो उसकी प्रकृति स्वतंत्र है और उसकी जो नियति अमरत्व है उसकी तरफ जा सके। तो इस संदर्भ में एक हार्न महोदय का कथन है, उसको आप इतना याद रखिएगा कि बालक का व्यक्त जो वास्तविक उद्भव है वह देवत्व है। हार्न ने क्या कहा? हार्न ने कहा, एक दार्शनिक थे अमेरिका के, उन्होंने कहा कि जो बालक है, एक बालक का, एक जो बालक है उसका आ, क्या नाम है कि उसका उद्भव जो जो वास्तविक उद्भव है वह देवत्व है। उसका वास्तविक उद्भव यानी जो उसका जन्म हुआ है, वास्तव में वो जब पैदा होता है तो जिस स्वरूप में होता है वह उसका वास्तविक उद्भव क्या है, वह देवत्व है। बहुत सारे दार्शनिकों ने इस उद्भव को स्वीकार किया है और सच भी है कि जो बालक का वास्तविक उद्भव है वह देवत्व है और उसकी प्रकृति स्वतंत्र है। उसकी प्रकृति क्या है, वह स्वतंत्र है, उसकी कोई प्रणाली उसकी अपनी है, वह किसी का गुलाम नहीं है। उसकी प्रकृति स्वतंत्र है, उसका सब कुछ स्वतंत्र का मतलब अपनी प्रणाली है, हर चीज़ में उसने अपने आप सीखा है, अपने आप निर्मित किया है, इसलिए उसकी प्रकृति स्वतंत्र है।
और उसकी जो नियति है वह अमरत्व है। उसकी नियति यानी जो वह प्राप्त करने के लिए बना है, जिसके लिए उसका जन्म हुआ है, वह उस जिस जिसके लिए वह साधन बना है, वह क्या है? अमरत्व है। अमरत्व अर्थात मोक्ष की प्राप्ति करना है। अब इस कथन से भी आपको विद्यार्थी की संकल्पना का एक बहुत बड़ा दृष्टिकोण, आदर्शवादी दृष्टिकोण स्पष्ट हो जाता है, क्योंकि बालक केंद्रित व्यवस्था निश्चित रूप से यह शिक्षक केंद्रित व्यवस्था है। यह शिक्षक केंद्रित व्यवस्था होते हुए भी देखिए, ये प्रकृतिवादियों की तरह बालक को स्वतंत्र नहीं छोड़ देना चाहते, ये बालक को पूरी तरह से आज़ाद नहीं छोड़ देना चाहते। ये ऐसा देखना चाहते हैं कि देखिए मूल बात क्या है कि बालक जो है ना, उसकी प्रकृति स्वतंत्र है, उसका वास्तविक उद्भव देवत्व है। तो जो एक शिक्षक है, इस संकल्पना को आपने देखा होगा तो समझे होंगे आप कि जो गुरु है, जो एक शिक्षक है, जो एक अध्यापक है, वह बालक के वास्तविक उद्भव जो देवत्व का उद्भव है, यानी जो दैवीय गुणों से जो वह स्वतः जन्म लिया है, उस गुणों को बढ़ाता है। क्योंकि बालक की प्रकृति स्वतंत्र है, इसलिए वह बालक शिक्षक के बताए हुए आदर्शों, जो व्यवहारों, मानकों को शिक्षक करके दिखाता है, आदर्शवादी शिक्षक करके दिखाता है, उस तरह से अपने आचरण को, अपने ज्ञान को करता है, तो इसलिए उसकी प्रकृति स्वतंत्र है, वो स्वतंत्र रूप से उसको अपनाएगी और उसकी नियति अमरत्व है, यानी जो उसका अस्तित्व है उसकी नियति क्या है, अमरत्व है, वह शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त करती है। अब तीसरी बात हम आज की देखते हैं। इस तीसरा जो इसका प्रकरण है यह है अनुशासन की बात करें। डिसिप्लिन क्या होता है, आदर्शवाद के अनुसार अनुशासन क्या है। आदर्शवाद जो है प्रकृतिवाद के बिल्कुल विपरीत, क्योंकि प्रकृतिवाद जो था वह आदर्शवाद के विरोध में ही जन्म लिया था। आदर्शवाद जो है ना, अनुशासन में भी प्रकृतिवाद का पूरा उल्टा है। उल्टा इसलिए है कि प्रकृतिवाद बाद में उल्टा उसको बनाया था। यहाँ जो है प्रभावात्मक अनुशासन की बात होती है, क्योंकि जब इसका प्रभावात्मक और कहीं-कहीं इसको दंडात्मक भी माना जा सकता है, दंडात्मक भी हो सकता है, यदि आवश्यक है तो दंडात्मक भी कहा जाएगा, लेकिन अनुशासन जो स्वरूप होगा वह मूलतः प्रभावात्मक होगा। जो शिक्षक है वह अपनी संकल्पना को, अपने व्यवहार को, अपने आचरण के द्वारा इस तरह से प्रभाव बनाएगा कि वह अनुशासन बालक का बना रहे। जैसे इसमें कुछ लोगों ने कहा यह प्रकृतिवादियों का नारा स्वतंत्रता है, और जबकि आदर्शवादियों का नारा क्या है, अनुशासन है। क्योंकि अनुशासन में रहेगा तो बालक जंगली फूल की तरह झाड़ियों से और बिना मतलब के संघर्ष नहीं करेगा, लक्ष्य की ओर शीघ्रता से बढ़ेगा। उसकी जो दैवीय गुणों की जो क्षमता है, अपार क्षमता है, वह स्वाभाविक रूप से प्रकट होगी। क्योंकि जो उसकी अधीनता, वह अधीनता से युक्त स्वतः स्वतंत्रता की सत्ता हो चाहते हैं और अनुशासन से सामंजस्य चाहते हैं। ज़रूरत पड़ने पर उन्हें दंड भी दिया जा सकता है, दंड का पूरा निषेध नहीं किया गया है। भारतीय संदर्भ में एक बात हम कहना चाहेंगे कि यहाँ हम एक छोटी सी बात करेक्शन करेंगे कि जो विद्यार्थी संकल्पना है उसमें भारतीय संदर्भ में कहा गया श्रद्धा श्रद्धया परिपातेन परिप्रश्नेन सेवया। इसमें जो विद्यार्थी की संकल्पना है, विद्यार्थी की जो भारतीय संकल्पना है कि कौन सा विद्यार्थी होना चाहिए, यह भी बहुत बड़ी बात है। इसलिए मैंने आपको यहाँ अभी फिर से बताने का निर्णय लिया और आपको मैं बता रहा हूँ। उसमें उन्होंने भारतीय संकल्पना में क्या किया गया, श्रद्धा परिपातेन परिप्रश्नेन सेवया, अर्थात श्रद्धा से पूर्ण समर्पण हो, प्रश्न करने की क्षमता हो, ऐसा सेवा भाव हो, उसी शिष्य को गुरु पढ़ा सकता है। श्रद्धा प्रणिपातेन, पहली बात तो श्रद्धा होनी चाहिए। श्रद्धा क्यों जरूरी है? श्रद्धा इसलिए ज़रूरी है कि जब गुरु जो बता रहा है उस पर आप भरोसा रखेंगे तभी तो उसके परिणाम, उसके प्रयोगों को व्यवहार में लाएंगे, तभी आप उसको जान पाएंगे कि क्या है। तो श्रद्धा प्रणिपातेन, सब में उसमें श्रद्धा हो, प्रणिपातेन पूर्ण समर्पण हो, परिप्रश्नेन, परिप्रश्नेन का मतलब क्या हुआ? प्रश्न के चारों तरफ, यानी वो जितने प्रश्न बन सकें वो प्रश्नों को पूछने की उसमें क्षमता हो। तीन गुण आपको देखिए, श्रद्धा परिपातेन परिप्रश्नेन, श्रद्धावान हो, पूर्ण समर्पण हो और प्रश्न करने की क्षमता हो। सेवया, सेवया का मतलब सेवा का भाव हो। निश्चित रूप से जब मानवीय गुणों का विकास करना है तो सेवा का भाव अवश्य होना चाहिए। तो परिप्रश्नेन सेवया, यही गुण होने चाहिए। अगर इतने गुण हैं तो शिक्षक को, शिक्षार्थी को शिक्षा देनी चाहिए और दे सकता है। तो इस तरह से हमने आज आदर्शवाद और शिक्षक का, शिक्षार्थी का अनुशासन जो है उसके बारे में देखा, अध्ययन किया। हाँ, इसकी कुछ आलोचनाएं भी होती हैं कि आदर्शवादी एक रूढ़वादी रूढ़िवादी रूढ़वादी जो है, है दार्शनिक विचारधारा है, बिल्कुल हो सकती हैं। सभी चीज़ें के कुछ धनात्मक और ऋणात्मक चीज़ें होती हैं, लेकिन आदर्शवाद जो विचारधारा है वह मुख्यतः बालक के सर्वांगीण और सर्वोत्कृष्ट विकास के लिए एक प्रभावात्मक व्यवस्था की बात करता है, जो कोई भी राष्ट्र अपने लक्ष्य को आगे बढ़ाने के लिए ऐसी अपेक्षा शिक्षा से करता है। तो इस तरह से हम आदर्शवाद के जो संदर्भ में शिक्षा का दृष्टिकोण है उसको देख चुके हैं। विद्यालय की संकल्पना में इसमें आपकी बात एक थोड़ा सा मैं और बता दूं कि जो विद्यालय की संकल्पना है इसमें जो गुरुकुल प्रणाली है, हाँ थोड़ा सा यहाँ मैं आपको लिख देता हूँ। विद्यालय संकल्पना में गुरुकुल प्रणाली की बात की जाती है कि विद्यालय कैसे हो, ऐसे हो आवासीय विद्यालय हो जिसमें गुरु साथ में रहे, क्योंकि ये बेहतर संकल्पना मानी गई है आदर्शवाद में कि जब गुरुकुल प्रणाली का विद्यालय होगा तो शिक्षक शिक्षार्थी साथ में रहेंगे और ज़्यादा देर अंतःक्रिया होगी, तो ज़्यादा देर अंतःक्रिया होगी तो निश्चित रूप से उसके जो व्यवहार परिमार्जन की प्रक्रिया चल रही है उसको ज़्यादा तीव्रता प्राप्त होगी। तो इस तरह से आज के इस प्रकरण का समापन होता है। आप चैनल को लाइक करने, शेयर करने, सब्सक्राइब करने, बेल आइकन दबाने पर विचार कर सकते हैं। कोई बात हो तो आप कमेंट बॉक्स में प्रश्न के रूप में पूछ सकते हैं या कुछ। धन्यवाद, नमस्कार।